राजिस्तान में चुनावों में सालवर से ज़्यादा का वक्त वचा है लेकिन नेताओं के दौर इस तरह से हो रहे कि मानो बस चुनाव कल लिहो और बोर्ट पड़ जाएं राजिस्तान में कॉंग्रेस और बीजेपी में देश वक्त की ऐसी होड लगे कि दौर इदल के नेता अपने देश प्रेमी का तरंगा लेकर जाहिर करने निकल पड़े हैं बीजेपी ने हर घर तरंगा बियान चला रखा है इसके तहट आजादी के पिचत्मी सालगिरा के मौके पर वो देश के हर घर पर तरंगा लेराता हुआ देखना चाहती है अपने इस क्वाइस को पूरा करने के लिए पार्टी के सारे नेता तरंगा यात्रा पर निकल चुके हैं खुद बीजेपी के पिरदेश अध्यक सतीष पूनिया भी हाथ में तरंगा लेरा रहे हैं जिहां वो भी बाइक पर सवार होकर एक दम फिल्म स्टैल में सड़क पर दौर्ती बाइक पर पूनिया ने तरंगा थामे हुए दिख रहे हैं इदर बीजेपी के सांसर दाद्यवर्जन सिंग राट और भी तरंगा थामे नजर आए गजिंदे सिंग सिकावत ने उद्यपूर में तरंगा यात्रा निकाली लेकिन इस दोरन वो अपने विलोधियों पर बर्षने से नहीं चूके ऐसा लग़ा है कि मानो तरंगा यात्रा के बाहने बीजेपी वाले अपना सक्ती प्रदसन करने की ठान चुके है बात देश की सान तरंगे की हो तो इस पर सियासत नहीं होनी चाहिए साइध ये कॉंग्रेस की भी समझ आ चुका है क्योंकि अब कॉंग्रेस भी वीजेपी की तरह अपने हाथों में तरंगा लेकर निकल पड़ी है बस फर कितना ही से गौरवयात्रा का नाम दिया है देखा जाये तो फर कुछ भी नहीं है दोनों ही दलों में अपना सक्ती प्रदसन कर रहे हैं लेकिन अलग अलग नाम से खुद मुखे मंत्रे असो गेलोत ने भी इस बार आ जाती के महा मौस्तर पर पार्टी के कारे करताओं से हर घर पर तरंगा लहरा ने के अपील किया है जैसन मेर से लेकर बार मेर तक जैपूर से लेकर बिकान मेर तक हाथ में कॉंग्रेस के नेता और कारे कताब तरंगा के साथ ही दिखते हैं क्योंकि कॉंग्रेस के नेता भी साइद यहीं चाहते उनकी देश वक्ती कोई भी कम नहीं समझे लाल किले पर देश के सांध की प्रतिका तरंगा का हर साल लहराता है लेकिन ऐसे पहली बार देखा जाएगा जो जब तरंगा को लेकर बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों ही दल वक्ती दिखा रहे हैं दो ऑप्रेल 2022 को कॉंग्रेस से बादल की ओर से आज़ादी की गौर्टरव यात्रा का सवर्म किया गया था एमदाबाद की गांदी धाम आक्सरम में इसका आगजाम को हुआ था एक जून 2022 को कॉंग्रेस से वदल की कारेकरता दिल्ली की राजगाट पहुंचे थे 1200 किलोमेटर की इस हात्रा को 88 दिन में पूरा किया गया था कॉंग्रेस और बीजेपी में देशवक्त की ओर देखकर ऐसा लग रहा है कि मानो अप देशवक्त की मुद्धे पर इस दोनों पार्टियां चुनाव लड़ेंगी इस मुद्धे को लेकर सारे अपने चुनावी तयारे के पर लग चुके हैं इस मुद्धे के सारे अपने दोनों पार्टियां चुनावी तयारे के लग चुकी है